जितने भाई बहन लाइव में ज्वाइन हो रहे हैं सभी को जय मसीह की। परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। और आप लोग मुझे बताइए आप सब कैसे हैं और कमेंट करके बताइए कि कहाँ कहाँ से आप लोग देख रहे हैं। और परमेश्वर का बहुत बहुत धन्यवाद हो कि उन्होंने ये सुंदर अवसर दिया है कि मैं आप लोगों के साथ आज परमेश्वर का जीवित और सामर्थी वचन शेयर करूँ। और ये बहुत अच्छी बात है कि आप लोग भी अपना समय निकाले हैं परमेश्वर के वचन को सुनने के लिए, क्योंकि हमें वचन सुनना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब हम सुनेंगे तभी हम उसे अपने जीवन में लागू कर पाएँगे, हम उस चीज़ को समझ पाएँगे कि परमेश्वर का वचन क्या कहता है। क्योंकि हमें कभी भी संसार की तरह हमें नहीं बनना है, और अगर हमें वचन के अनुसार चलना है तो हमें ये पता भी होना चाहिए कि परमेश्वर का वचन क्या कहता है। जब हमें उस बारे में पता होगा तभी हम उसके अनुसार हम चल पाएंगे। और अगर हमें वचन नहीं पता है तो जब हम, जैसे कि आप देख सकते हैं, जब आप अपने पास्ट को देख सकते हैं कि जब आप व्यवस्था को नहीं जानते थे कि क्या पाप था, क्या पाप क्या होता है, तब आप अनजाने में पाप करते थे। लेकिन जब अब आपको पता है पाप क्या है, क्योंकि आपने बाइबल के वचनों को पढ़ा है। इसलिए हमें पढ़ना ज़रूरी है ताकि हम पाप करने से बचें, गलत रास्ते में से, गलत रास्ते में जाने से बचें, कि कहीं ऐसा ना हो कुछ ऐसा काम हम करें जो हमें नरक की ओर लेकर जाए। उत्तर प्रदेश से God bless you brother, praise the Lord brother. जितने भाई बहन जुड़ रहे हैं सभी को जय मसीह की। परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। Korba Chhattisgarh, praise the Lord brother. तो सभी जब मसीह भाई बहन जुड़ जाएंगे तो मैं लाइव शुरू जब मैंने कर दिया तो वचन शुरू करने से पहले मैं प्रार्थना करूंगी, तो आप सभी भी प्रार्थना करिएगा छोटा सा, उसके बाद मैं आपके साथ वचन शेयर करूंगी। दिल्ली से, ओके सिस्टर, मैं न्यू दिल्ली से हूँ, कर्नाटक से आप, ओके। परमेश्वर सभी को आशीष दे। जय मसीह की। पंजाब से, okay, God bless you brother, praise the Lord. Amritsar, धरियावाद, ओके, महाराष्ट्र से। तो जहाँ से भी आप देख रहे हैं, परमेश्वर आप सभी को संभाल के रखे और आप सभी की आत्मिक उन्नति हो। और आज का जो जीवित और सामर्थी वचन है, जब आप इस वचन को सुनेंगे तो आप देखेंगे कि परमेश्वर के रास्ते में आप आगे बढ़ पाएंगे और आपकी हर बीमारी परेशानियां भी दूर होंगी। क्योंकि जिस तरह से वचन ही कहता है कि कर्म बिना विश्वास व्यर्थ है। जब आप विश्वास करेंगे तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि कर्म कैसे करना है। ओके बिट्टू ब्रदर, ज़रूर आपके लिए प्रार्थना करेंगे, आपके पूरे परिवार के लिए। वैसे हम सभी को जिस तरह से वचन कहता है रोमियो में लास्ट में कि एक दूसरे के लिए प्रार्थना करो, तो हमें एक दूसरे के लिए प्रार्थना करना बहुत ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं कि हमारी प्रार्थना में सिर्फ हम खुद के लिए मांगें, पर हमें सबके लिए प्रार्थना करना है, अपने देश के लिए भी और जो दूसरे देशों में जो लड़ाइयाँ हो रही है उसके लिए भी, और पूरे दुनिया के लिए हमें प्रार्थना करना है। क्योंकि परमेश्वर ने हम सबको बनाया और वो हम सबसे प्रेम करते हैं। चाहे कोई इंसान कितना भी पापी क्यों ना हो, हम सबसे प्रेम रखना है, क्योंकि यीशु मसीह पापियों के लिए ही इस पृथ्वी पर आए, तब क्योंकि वो उन्हें बचाना चाहते कि गलत रास्ते में कोई भी नहीं जाए। परमेश्वर का वचन कहता है परमेश्वर नहीं चाहते कि कोई भी नष्ट हो, परंतु सबको मन फिराव का अवसर मिले। Okay, God bless you all. Meghalaya Shillong से, ओके ओके शुभम ब्रदर आपके लिए भी प्रार्थना करेंगे, सभी के लिए प्रार्थना करेंगे। God bless you too sister, मेरे लिए और मेरी फैमिली के लिए और देश के लिए भी प्रेयर कर देना सिस्टर। बिल्कुल हमें अपने परिवार के लिए, खुद के लिए और जिस देश में रहने के लिए परमेश्वर ने हमें दिया उस देश के लिए भी हमें प्रार्थना करना बहुत ज़रूरी है। पर्सनल काउंसलिंग तो वैसे मैं नहीं करती हूँ, लेकिन ब्रदर इसी तरह से मैं लाइव बीच बीच में आते रहती हूँ, तो आप लाइव में ज्वाइन हो सकते हैं। बाकी अगर आप बात करना चाहते हैं मैसेज कर दीजिएगा। जय मसीह की ब्रदर, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, प्रेज द लॉर्ड। बहुत ही अच्छी बात है कि आप सभी ये अवसर निकाले हैं, अपना समय निकाले और परमेश्वर को दे रहे हैं, परमेश्वर के वचन को सुनने के लिए। बहुत ही खुशी की बात है। जिनको भी ऐड होना है, जिन ब्रदर को या सिस्टर को, तो मैं आज ऐड कर लूँगी। कुछ लोगों को मैं ऐड करूँगी, लेकिन पहले वचन बताऊँगी फिर उसके बाद करूँगी। नहीं brother, Shubham brother, Zoom meeting तो मैं नहीं करती हूँ, पर क्योंकि मेरा लाइव इसी में आ जाता है इंस्टाग्राम में, तो यही लाइव मैं यूट्यूब फेसबुक में भी शेयर कर देती हूँ।
मैं सबके लिए प्रेयर करूँगी, चिंता मत करिए, अर्चना सिस्टर भी हैं कोई। और अगर कोई नए जुड़े हैं, कोई नए भाई बहन जुड़े हैं तो मैं उनको बता देती हूँ कि मेरा यूट्यूब में भी चैनल है। जिस चैनल जिस नाम से ये इंस्टाग्राम आईडी है, उसी नाम से मेरा चैनल है, EXORCIST SUSANNA EKKA। तो आप सर्च कर लीजिएगा यूट्यूब में, आप सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि उसमें मैं लॉन्ग वीडियोस भी अपलोड करती हूँ तो परमेश्वर के वचन को आप गहराई से समझ पाएंगे। क्योंकि शॉर्ट वीडियो में कोशिश करती हूँ कि सारे जो एक लाइन का वचन होता है, एक एक वचन परमेश्वर का बहुत ही गहरा गहरा होता है, तो उसे मैं कोशिश करती हूँ उसे एक मिनट में ही समझा पाऊँ। लेकिन अगर आप उसे गहराई से समझना पाते, समझना चाहते हैं तो आप लॉन्ग वीडियो देखिएगा यूट्यूब में। और इसी के साथ अगर आप इंग्लिश में भी, अगर आप हिंदी नहीं समझते, इंग्लिश जानते हैं, तो आप मेरा एक इंग्लिश अकाउंट भी है, वो SUSANNA EKKA नाम से सर्च कर लीजिएगा इंस्टाग्राम और फेसबुक में। जी ब्रदर, पुणे से हैं आप? आ, मम्मी पापा भाई के लिए प्रार्थना करें ज़रूर, आप सभी के परिवार के लिए भी प्रार्थना करेंगे। सिस्टर आपका नंबर मिल सकता है क्या? नंबर तो वैसे मैंने यूट्यूब चैनल में दे दिया है, जिसको भी अगर कोई प्रेयर रिक्वेस्ट है, वैसे आप मुझे मैसेज करेंगे तो मैं देख लूँगी, वरना अगर कॉल पर प्रेयर अगर आपको कराना है तो मैंने नंबर दे रखा है यूट्यूब में, तो आप देख लीजिएगा। तो अब मैं प्रार्थना करती हूँ, तो आप सभी प्रार्थना करें ताकि आज जो वचन आप लोगों के साथ में शेयर करूँ वो आप सभी के जीवन में कार्य करे और परमेश्वर आप सभी को बहुत आगे बढ़ाए। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, आपकी इस पवित्र उपस्थिति में आते हैं और आपका हर एक बातों के लिए धन्यवाद करते हैं। हमने अगर जाने अनजाने में कुछ भी गुनाह किया है तो आप हमें क्षमा करें। धन्यवाद करती हूँ कि आपने ये सुंदर समय दिया कि आपके इस उपस्थिति में आकर के, इस लाइव आकर के बहुत से भाई बहनों को वचन शेयर कर पाऊँ, इसके लिए आपका धन्यवाद करती हूँ। आज जितने भाई बहन इस लाइव को सुनने के लिए जुड़ रहे हैं, आप सभी को आशीषित करें, सभी की आत्मिक उन्नति होने पाए, आप उन्हें सही मार्गदर्शन दे, बुद्धि दे, ज्ञान दे, समझ दे, ताकि जिस रास्ते पर आप उन्हें ले जाना चाहते हैं उस रास्ते पर वो ले, आप उन्हें ले चले और उन्हें सही मार्गदर्शन दे, उनके अनंत के मार्ग में उनकी अगुवाई करे। हालेलुया। पवित्र आत्मा उन्हें सही मार्ग पर ले चले। हे पिता परमेश्वर, आपका धन्यवाद करती हूँ एक एक बातों के लिए और आगे के इस कार्यक्रम को आपके बलवंत हाथों में सौंपती हूँ। कोई भी शैतानी शक्ति परमेश्वर के इस काम में रुकावट डालने ना पाए। आगे के कार्यक्रम को, सब कुछ को और जितने मसीह भाई बहन हैं इनको भी आपके बलवंत हाथों में सौंपती हूँ। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम इस प्रार्थना को मांगती हूँ। आमीन, आमीन, आमीन।
तो आप सभी बताइए, आप सभी कहाँ से देख रहे हैं? अगर कुछ लोग नए जुड़े हैं तो बता सकते हैं। और बहुत अच्छी बात है कि हर जगह से लोग देख रहे हैं परमेश्वर के वचन को। इसी तरह से आप भी प्रार्थना करिएगा कि परमेश्वर का वचन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैलने पाए। कृष्णा ब्रदर, ज़रूर प्रेयर करूँगी आपके लिए। हरियाणा रोहतक से हो, okay brother, God bless you सभी को। अगर आप लोग कुछ पूछना भी चाहते हैं तो आप पूछ सकते हैं। पंजाब से, हिमाचल प्रदेश से, बटाला से, चंद्रपुर महाराष्ट्र से। Okay, God bless you everyone. तो अगर आप लोग के पास इस वक्त बाइबल है तो आप लोग बाइबल निकालें। अब हम लोग वचन सीखेंगे, परमेश्वर का वचन क्या कहता है। बाइबल आप निकाल सकते हैं। मरकुस में 11 अध्याय का 22 से हम पढ़ेंगे। मरकुस 11 अध्याय 22 आयत। झारखंड से प्रार्थना कर दीजिएगा, गठिया है। कोई बात नहीं ब्रदर, परमेश्वर के जीवित और सामर्थ्य नाम में सब कुछ संभव है। उनके लिए कुछ भी ऐसा नहीं है जो असंभव हो, क्योंकि परमेश्वर सब कुछ करने की सामर्थ्य रखते हैं। एस मसीह, ओके ब्रदर, आपके बेटे के लिए ज़रूर प्रार्थना करेंगे, परमेश्वर उन्हें हर बीमारी से चंगाई देंगे। मैं ऐड करूंगी ब्रदर, सबको ऐड करूंगी, कोशिश करूंगी, सबको तो एक साथ नहीं कर पाऊंगी, लेकिन वचन के बाद जब मैं वचन शेयर कर लूँगी उसके बाद आप लोग को ऐड करूँगी। तो चलिए वचन पढ़ते हैं। मरकुस का 11 अध्याय 22 से। यीशु ने उसको उत्तर दिया, परमेश्वर पर विश्वास रखो। आज का ये जीवित और सामर्थी वचन आपको सही रास्ते पर ले जाएगा और आपके जीवन में जो बीमारी है, परेशानी है, कर्जा है, दुख है, कैसा भी परेशानी आपके जीवन में है, वो सब दूर होगा। क्योंकि आज इस वचन के द्वारा परमेश्वर आपके जीवन में काम करेंगे। आपको पता चलेगा कि आपको क्या करने की ज़रूरत है, कि आपके जीवन में जो आज रुकावटें हैं, जिन काम में रुकावटें, वो रुकावटें कैसे दूर होगी। आपके जीवन में जो बंद दरवाज़ा है वो बंद दरवाज़ा कैसे खुलेगा, क्योंकि परमेश्वर वचन में कहते हैं जो दरवाज़ा परमेश्वर हमारे लिए खोलते हैं उसे कोई बंद नहीं कर सकता है। बिहार से हैं, okay, God bless you brother.
जिनकी जो भी प्रॉब्लम्स है, सारी प्रॉब्लम्स दूर होंगी, क्योंकि भले ही आप इस अभी इस वक्त आप लाइव में अपनी प्रॉब्लम्स को शेयर ना भी करें, वैसे तो आप शेयर करिए, जो जो प्रेयर रिक्वेस्ट है उन सभी के लिए प्रार्थना करूँगी, लेकिन अगर आप नहीं भी बताते हैं तो भी परमेश्वर एक एक के मन की बातों को जानते हैं, क्योंकि परमेश्वर मनों को जांचने वाले हैं। तो वो जानते हैं कि किस समस्या में, किस दुख में इस वक्त आप हैं, किस पीड़ा में हैं, और वो आपको हर प्रॉब्लम से आज़ाद करेंगे। वैसे मैं आपको बता देना चाहती हूँ, कोई भी ब्रदर सिस्टर लाइव में नंबर शेयर मत करिएगा, क्योंकि ये तो सभी के पास जाता है, इसलिए। तो जिस तरह से वचन कहता है मरकुस ग्यारह अध्याय का बाईस में, यीशु ने उसको उत्तर दिया, परमेश्वर पर विश्वास रखो। जितने लोग आज परमेश्वर के पास आते हैं, सबसे पहला काम आपको क्या करने की ज़रूरत है, आपको विश्वास रखना है परमेश्वर पर। अगर, क्योंकि वचन में यह भी लिखा है कि परमेश्वर को विश्वास बिना प्रसन्न करना अनहोना है, तो इसलिए विश्वास करना बहुत ज़रूरी है। जब आप विश्वास करेंगे तो उस विश्वास के द्वारा, जैसा आपका विश्वास होगा, उस विश्वास के द्वारा परमेश्वर आपके जीवन में काम करेंगे। लेकिन आपको क्या करना है? विश्वास करना है। जब आप मसीह में नए नए आते हैं तो आपका विश्वास उतना नहीं होता है। धीरे धीरे जब आप परमेश्वर के रास्ते में आगे बढ़ते जाते हैं तो आपके साथ जो परेशानी आती है, जैसी परिस्थिति आती है, वो ही परिस्थिति आपके विश्वास को मजबूत बनाती है। क्योंकि जब आप उन परिस्थितियों में भी अपने परेशानियों पर ध्यान नहीं लगाते हैं, अपने उन चीज़ों को, जो बीमारी आपके साथ हो रही होती है, जो पीड़ा आपके साथ, जो दुख आपके साथ बीत रहा होता है, जब आप उस पर ध्यान नहीं लगाते बल्कि इस बात पर ध्यान लगाते हैं कि परमेश्वर आपके साथ है, तो इस तरह से आपका विश्वास मजबूत होते जाता है परमेश्वर में। तो इसलिए आपको सबसे ज़रूरी क्या है कि पहला काम आपको करना है कि विश्वास करना है। आपकी हर प्रॉब्लम दूर दूर होगी, लेकिन विश्वास करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके मन में संदेह है तो आप इसका मतलब कि सही से विश्वास नहीं करें। विश्वास करना है, यीशु ही परमेश्वर है। विश्वास करना है परमेश्वर आपके साथ है और वो सब कुछ कर सकते हैं। जो मनुष्य से नहीं हो सकता वो परमेश्वर से हो सकता है। और भले ही आप खुद को सोच रहे हो कि आप अकेले हैं, लेकिन परमेश्वर ने हर जगह बाइबल में कहा है कि मैं तेरे संग हूँ और ना तुझे कभी छोड़ूँगा ना कभी त्यागूंगा। जितने भाई बहन प्रेयर रिक्वेस्ट यहाँ पर कमेंट कर रहे हैं, मैं सभी के लिए प्रार्थना करूंगी, परमेश्वर एक एक के जीवन में कार्य करेंगे। तो सबसे ज़रूरी है विश्वास करना। फिर आगे लिखा है वचन में तेईस में पढ़ेंगे, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई इस पहाड़ से कहे तो उखड़ जा और समुद्र में जा पड़ और अपने मन में संदेह ना करे, वरन प्रतीति करे कि जो कहता हूँ वह हो जाएगा, तो उसके लिए वही होगा। तो इस वचन के द्वारा हम ये जान पड़ते हैं, आप देखेंगे आपके जीवन में कोई ना कोई समस्या ऐसी होगी जो पहाड़ बन करके आपके सामने है, चाहे वो कर्जे का पहाड़ हो। आज हो सकता है कि आपके जीवन में पैसे से संबंधित कोई भी समस्या हो, आपने लोन लिया हो, किसी को उधार दिया हो, कर्जा हो, कुछ भी ऐसी समस्या जो पैसे से संबंधित है, तो इसका मतलब क्या, आपके सामने एक पैसे का, एक कर्जे का पहाड़ है और आपको उस पहाड़ को हटाना है। और वो कैसे हटेगा, वो पहाड़ आपके सामने से कैसे दूर होगा, ये आपको जानना है, ये आपको सीखना है, ये आपको समझना है। अब सिर्फ पैसे की ही इसमें बात नहीं है, बल्कि और भी परेशानियां हो सकती है। अगर आपकी नौकरी नहीं लग रही है तो हो सकता है कि आपके सामने वो नौकरी का पहाड़ है जो हट नहीं रहा है, वो जब वो पहाड़ हटेगा आपकी नौकरी लगेगी। आपका बिजनेस सही से नहीं चल रहा है, आपका बिजनेस भी सही से चलेगा। या फिर हो सकता है कि आप या आपके परिवार में, आपकी किसी जान पहचान में, किसी के भी शरीर में कैसा भी बीमारी है, वो बीमारी का पहाड़ भी दूर होगा। क्योंकि ये पहाड़ अगर आप जब तक इसे मुंह से बोल करके बोलेंगे नहीं कि ये दूर हट जा, तो वो तब तक नहीं हटेगा। क्योंकि जिस तरह से वचन में लिखा है, साफ लिखा है कि <clears throat> मैं तुमसे सच कहता हूँ, जो कोई इस पहाड़ से कहे तो उखड़ जा और समुद्र में जा पड़ और अपने मन में संदेह ना करे, तो ये हो जाएगा। आपको एक और चीज़ करने की ज़रूरत है, इसे अपने मुंह से बोलना है। आपके जीवन में कैसी भी प्रॉब्लम है, परमेश्वर जानते हैं आपके साथ क्या है, कैसी समस्या है। जो भी प्रॉब्लम है आप उसे अपने मुंह से बोलिए। आपकी शादी नहीं हो रही है, जो शादी का पहाड़ है वो भी हटेगा। तो आप अपने मुंह से इसी वक्त आप live देख रहे हैं, आप इसी वक्त अपने मुंह से इस वचन के द्वारा बोले कि मैं आपको उदाहरण से समझाती हूँ कि अगर आपके जीवन में कर्जे का पहाड़ है तो आप उसे बोले इस वचन के द्वारा कि मेरे जीवन में जो कर्जे का पहाड़ है पहाड़ है वो उखड़ जाए और समुद्र में जा पड़े। आपको ये मुंह से बोलना है। नौकरी का पहाड़ है वो उखड़ जाए और समुद्र में जा पड़े। आप जो इस वक्त विश्वास से बोलेंगे आपके लिए ज़रूर होगा, क्योंकि विश्वास करने के लिए, विश्वास करने वालों के लिए सब कुछ संभव है। लेकिन विश्वास करना ज़रूरी है। आगे ये भी लिखा है कि संदेह ना कर और अपने मन में संदेह ना करे। डाउट भी नहीं करना है। संदेह करने का मतलब है कि आप नेगेटिव अगर सोचने लग जाएंगे कि पता नहीं मैंने तो बोल दिया लेकिन ये होगा या नहीं होगा, अगर आपके मन में इस तरह से डाउट है तो आपके लिए काम नहीं होगा। यही कारण है कि जब आप दूसरों से प्रार्थना करवाते हैं या खुद भी प्रार्थना करते हैं तो आपका काम सफल नहीं होता है, आपकी बीमारी, परेशानियां, कर्जा दूर नहीं होता है, क्योंकि आप अपने मन में ये संदेह करके रखते हैं, ये नेगेटिव बातें अपने मन में रखते हैं कि शायद मेरा काम नहीं हो पाएगा, शायद मेरी शादी नहीं होगी, शायद मेरा बिजनेस नहीं चलेगा, शायद मैं ऐसे ही बीमार पड़ा रहूँगा, मेरा कर्जा कभी दूर नहीं होगा, मेरी परेशानियां दूर नहीं होंगी, मेरे दुख दूर नहीं होंगे।
मेरे साथ ये नहीं होगा, जो भी परेशानी वो नहीं होगा। लेकिन आपको क्या करना है? संदेह नहीं करना है। यीशु मसीह ने कहा है, विश्वास करो, संदेह ना करो। संदेह करना मतलब मन में नेगेटिव बातों को लाना ही है। जब यीशु मसीह ने, आप देखेंगे जितने भी लोगों की चंगाई की है, जितने भी रोगियों को चंगाई दिया है, तो उनको कभी नहीं कहा कि नेगेटिव बात अपने मुँह से निकाले। यही कहा है कि वो पॉजिटिव बातें अपने मुँह से निकाले, सकारात्मक बातें। जैसा बोलेंगे वैसा आपके लिए होगा, क्योंकि विश्वास करना है और संदेह नहीं करना है। जॉर्ज ब्रदर, मैं न्यू दिल्ली से हूँ। तो आगे वचन में लिखा है, उसके बाद जब आप ये दो काम करेंगे, विश्वास करेंगे और जब आप संदेह नहीं करेंगे, तो लिखा है वरन प्रतीति करे कि जो कहता हूं वह हो जाएगा, तो उसके लिए वही होगा। आपको अपने मुँह से अंगीकार करना भी जरूरी है कि ये मेरे लिए हो चुका है, मेरी बीमारी दूर हो चुकी है। चाहे कितनी भी बड़ी बीमारी हो, ज़रूरी नहीं है कि अगर आपको कैंसर हो गया है, टाइफाइड हो गया है, जॉन्डिस हो गया है, बुखार हो गया है, शरीर के किसी भी अंग में दर्द हो रहा है, सिर दर्द, पेट दर्द, सबसे आप आज़ाद होंगे। बस आपको ये बोलना है, चाहे कोई भी परेशानी है, जैसे कि अगर कैंसर का जो पहाड़ है मेरे सामने वो उखड़ जाए और समुद्र में जा पड़े, तो ये आपके लिए हो जाएगा। तो आप सभी कमेंट में आमीन भी टाइप कर सकते हैं, ताकि मुझे पता चल जाए कि आप लोग वचन को सुन रहे हैं और विश्वास के साथ अपने लिए लागू कर रहे हैं, अंगीकार कर रहे हैं। तो आमीन आप टाइप करें ताकि मुझे इस बारे में पता चले। अभी मैं रुकी हूँ, आप लोग कमेंट कर सकते हैं, फिर आगे मैं आपको वचन बताती हूँ। और जितने नए मसीह भाई बहन अभी जुड़े हैं उन सभी को जय मसीह की। परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। फिर से मैं वचन बता देती हूँ जिसको नहीं पता है, मरकुस 11 अध्याय का 22 आयत से हम पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने यही सीखा है कि हमें विश्वास करना जरूरी है और संदेह नहीं करना है, तभी परमेश्वर हमारे जीवन में कार्य करेंगे और हमारे जो परेशानियों का पहाड़ है वो दूर होगा। ठीक है, कुछ मसीह भाई बहनों ने आमीन टाइप किया है, परमेश्वर उन सभी को आशीष दे। देखिए, कई बार हम लोग ऐसा होता है कि हम लोग अपने परेशानियों को जब बार बार दूसरों को बताते हैं कि मेरे घर में कर्जा है, ठीक है, हमें बताना है अपनी समस्या को मसीह भाई बहनों को ताकि प्रार्थना करें, लेकिन अगर हम इस चीज़ को अपने माइंड में बैठा के रखें कि हमारे जीवन में ये समस्या है, हमारे शरीर में ये प्रॉब्लम है, तो वो दूर नहीं होगा, क्योंकि आपका विश्वास फिर कहाँ गया? आपको विश्वास आपने जब किया है, आपके मन में अगर संदेह नहीं है, अगर आपके मन में नेगेटिव नहीं है ऐसे थॉट्स कि परमेश्वर ने आपकी परेशानी को दूर कर दिया, अगर ऐसा नहीं है तो फिर आपको आपके मुँह से भी वो दिखना चाहिए।
दीदी मेरा भाई बहुत बीमार रहता है, नाम है रॉबिन, प्रार्थना करें उसके लिए। ज़रूर प्रार्थना करेंगे। आज का ये वचन ही सभी लोगों के लिए है ताकि आप लोगों के सामने जो परेशानियों का पहाड़ है वो दूर हो जाए। और हमें क्या बोलना है, मुंह से हमें ये बोलना है <clears throat> कि उखड़ जाए और समुद्र में जा पड़े, <clears throat> क्योंकि विश्वास करने वालों के लिए हो जाएगा। अब हम आगे देखते हैं, वचन कहता है, इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ। <clears throat> सबसे पहले आपको इतना ही करना है। जब आप इतना करेंगे तो आगे वचन में लिखा है, इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कुछ तुम प्रार्थना करके मांगो तो प्रतीति कर लो कि तुम्हें मिल गया और तुम्हारे लिए हो जाएगा। जब आप प्रार्थना करते हैं तो उस वक्त आप परमेश्वर से बहुत कुछ मांगते हैं कि मेरे लिए ये हो जाए, आ, मेरी जॉब लग जाए, मेरा बिजनेस चल जाए, और भी बहुत सी चीज़ें हैं जो आप परमेश्वर से मांगते होंगे प्रार्थना में। लेकिन आप प्रार्थना करने के बाद उस वक्त जब आप प्रार्थना कर रहे होते हैं तब आपका विश्वास बहुत मजबूत होता है कि हाँ ये मेरे लिए होगा। लेकिन जब आप प्रार्थना करके उठ जाते हैं परमेश्वर की उपस्थिति से, फिर सबसे बात करने लग जाते हैं, फिर इधर उधर जो भी काम आप अपना करने लग जाते हैं, अपना जीवन जैसे व्यतीत करें, उस वक्त फिर आप भूल जाते हैं कि आपने प्रार्थना क्या किया था। आपने ये, इसका मतलब क्या है कि आपने विश्वास से ही प्रार्थना नहीं किया कि वो चीज़ें जो आपने परमेश्वर से मांगा विश्वास के साथ वो आपके लिए पूरा हो चुका है। आपको ये विश्वास करना है। अगर आप प्रार्थना में परमेश्वर से मांग रहे हैं कि मेरी नौकरी लग जाए, तो ये भी विश्वास करना है कि वो नौकरी लग चुकी है। ऐसा नहीं है कि आपकी नौकरी नहीं है, वो लग चुकी है। आपकी बीमारी दूर हो चु-, हो चुकी है। प्रार्थना से सब कुछ संभव है। एक ब्रदर कह रहे हैं मेरे मन में नेगेटिव थॉट्स आते हैं। देखिए शैतान तो है कि वो हमारे विचारों में ऐसे थॉट्स को डाल दे, वो बीज बो दे ताकि वो बीज बड़ा हो जाए। वो थॉट्स जब हमारे मन में आएगा तो वो पाप की ओर हमें ले जाएगा। लेकिन हमें प्रार्थना करना है और प्रभु यीशु का लहू अपने मनों पर लगाना है, अपने शरीर के अंगों पर, ताकि शैतान का कोई भी अटैक हमारे जीवन में ना हो। और परमेश्वर ने वचन में कई जगह पर कहा है कि सबसे अधिक अपने मन की रक्षा कर, क्योंकि जीवन का मूल स्रोत वही है। तो अगर अपने मन की रक्षा करना है तो प्रार्थना में भी बोले कि मैं अपने मन पर प्रभु यीशु का लहू लगाता हूँ ताकि कोई भी शैतान, कोई शैतान मेरे मन में बुरे विचारों को ना आने दे। आपको उसी वक्त ऐसे प्रार्थना में बोलना पड़ेगा, वरना हो सकता है कि आ, शैतान जब ऐसे विचार आपके मन में डाल दे तो आप पाप की ओर जाए। आ, स्वाति सिस्टर ने लिखा है, आई प्रॉब्लम है, मेरे लिए प्रेयर कर दो। ज़रूर ठीक होगा सिस्टर, सब कुछ हो सकता है परमेश्वर से।
दुखी मैं piles, please please pray for me, मुझे बहुत, मुझे भूत प्रेत से डर लगता है। परमेश्वर के लोगों को भूत प्रेत से नहीं डरना चाहिए, अगर, क्योंकि परमेश्वर ने तो वचन में कहा है हर जगह कि डरो मत। फिर अगर हम किसी इंसान से, किसी जानवर से, भूत प्रेत से ही डर जाएँगे, परमेश्वर का काम कैसे करेंगे आगे? जब हमारे अंदर से डर दूर होगा तभी परमेश्वर का आत्मा हमें वास करेगा और हम सामर्थ्य से भर कर परमेश्वर के काम को कर पाएँगे, क्योंकि परमेश्वर ने हमें भय का नहीं परंतु सामर्थ्य का आत्मा दिया है। तो इसलिए डरना नहीं है ब्रदर, हमें स्ट्रांग बनना है। परमेश्वर कभी नहीं चाहते कि हम डरे। तो आगे वचन की तरफ जाते हैं। जो अभी हमने सीखा है कि विश्वास करना है और संदेह नहीं करना है, नेगेटिव ना सोचना है और ना ही उसे मुँह से बोलना है, क्योंकि मुँह से भी वही बातें निकलेंगी जो हमारे मन में होता है। वचन कहता है जो हमारे मन में होता है वही हमारे मुँह पर भी आता है। मन में ही नेगेटिव सोच कर रखे तो वही तो मुँह पर आएगा। अगर मन में विश्वास है कि मेरी बीमारी दूर हो गई है, मेरा कर्जा दूर हो गया है, मेरा हर चीज़ दूर हो चुका है, हर ये परेशानी का जो पहाड़ है वो दूर हो चुका है, जब ये आप विश्वास करेंगे तो पॉजिटिव भी मुँह से निकालना है। अब ये काम करने के बाद जो 24 अध्याय से 25 अध्याय से लिखा है उसे आपको करना है। लिखा है <clears throat> और जब कभी तुम खड़े हुए प्रार्थना करते हो तो यदि तुम्हारे मन में किसी के प्रति कुछ विरोध हो तो क्षमा करो, इसलिए कि तुम्हारा स्वर्गीय पिता भी तुम्हारे अपराध क्षमा करे। परमेश्वर क्या चाहते हैं? जब भी आप प्रार्थना करने जाते हैं, आज हर एक व्यक्ति के साथ ऐसा होता है कि जब हम प्रार्थना करने जाते हैं तो हम जब दूसरे के पाप को ही हम क्षमा नहीं कर पा रहे तो परमेश्वर हमारे पापों को क्यों क्षमा करेंगे? क्योंकि आगे ये भी लिखा है, यदि तुम क्षमा ना करो तो तुम्हारा पिता भी जो स्वर्ग में है तुम्हारे अपराध क्षमा ना करेगा। <clears throat> अगर आप दूसरे की गलतियों को क्षमा नहीं करेंगे जिन्होंने आपके विरुद्ध पाप किया है, तो परमेश्वर भी आपकी गलतियों को, जब आप परमेश्वर के सामने जाएँगे, परमेश्वर की उपस्थिति में जाकर माफ़ी मांगेंगे, तो परमेश्वर भी माफ़ नहीं करेंगे फिर आपको, वो आपकी प्रार्थना भी नहीं सुनेंगे। आज यही है, आज हर मसीह भाई बहन के जीवन में भी ऐसा होता है कि जब हमारे प्रति कोई गलती कर देता है, हमसे कोई झूठ बोल देता है, अगर हो सकता है आपसे किसी ने झूठ बोला, आप, आपकी चीज़ों को किसी ने चुराया हो, चोरी किया हो, आपके घर परिवार में किसी का हत्या कर दिया हो, या फिर कुछ भी किया हो, आपके साथ किसी ने गलत किया हो, किसी ने आपको धोखा दिया हो, कुछ भी आपके साथ अगर बुरा किया है, लेकिन हम मन में क्या रखते हैं उनके प्रति? उनके मन में नफरत रखते हैं, उनके मन में, अ, हमारे मन में उनके प्रति एक ईर्ष्या होती है।
कि उन्होंने ऐसा क्यों कर दिया। एक बदला की भावना होती है कि हमें तो बदला लेना है, उन, उसने मेरे साथ ऐसा किया, अब मुझे भी वैसे ही करना है। हम क्षमा नहीं कर पाते जल्दी, लेकिन जब तक हम दूसरे के गुनाह को क्षमा नहीं करेंगे तो परमेश्वर भी फिर हमारे गुनाह को क्षमा नहीं करेंगे। तो इसलिए क्षमा करना बहुत ज़रूरी है। जब आप क्षमा करेंगे, परमेश्वर भी आपके पापों को क्षमा करेंगे और आपकी प्रार्थनाओं को सुनकर उसका उत्तर देंगे। और यही कारण है कि जब आप क्षमा नहीं करते तो आपकी बीमारी परेशानियां भी दूर नहीं होती है। आज देखेंगे कि बहुत, चाहे आपके लिए कितना भी प्रार्थना कर दिया जाए, बिल्कुल पावरफुली भी अगर आपके लिए प्रार्थना कर दिया जाए, लेकिन अगर आप अपनी गलती को परमेश्वर के सामने स्वीकारेंगे नहीं कि हाँ मैंने ये गलती की है और जिसने मेरे विरुद्ध जो भी गलत किया है, जो भी आ, हो सकता है कि आपके घर परिवार में किसी ने जादू टोना कर दिया। आज क्या करते हैं कि कोई हमारे ऊपर जादू टोना कर देता है तो हम भी उनके ऊपर रिटर्न अटैक करते हैं कि उनके साथ भी कुछ गलत हो जाए। लेकिन हमें क्या करना है, हमें माफ़ करना है, चाहे उन्होंने आपके ऊपर कुछ भी किया हो, कैसी भी शैतानी अटैक आपके जीवन में किया हो, आपको उन्हें माफ़ करना है। तो इससे क्या होगा कि आपके जीवन में जो रुकावटें होंगी, जो बीमारी परेशानियां होंगी, वो भी दूर हो जाएंगी। क्योंकि कई बार कुछ चीज़ें, कुछ ऐसे काम होते हैं जो नहीं बन रहे होते, उसका कारण यही होता है कि हम माफ़ नहीं करते हैं। तो इसलिए माफ़ करना ज़रूरी है। और जिस तरह से मैंने अभी बताया, विश्वास करना ज़रूरी है और संदेह नहीं करना है, नेगेटिव बात अपने मुंह से नहीं निकालना है। ये दो काम करने से पहले, इससे भी पहले ये जो वचन मैंने अभी आपको बताया, पच्चीस अध्याय से पच्चीस आयत से छब्बीस, पच्चीस और छब्बीस, <clears throat> इसे पहले करना है। मतलब जब आप परमेश्वर की उपस्थिति में जाए, अपने गुनाह के लिए क्षमा मांगे और दूसरे को भी पापों को क्षमा करे, क्योंकि परमेश्वर नहीं चाहते कि हम एक दूसरे से नफरत रखें या किसी से बदला लें, क्योंकि बदला लेने वाले परमेश्वर हैं। और वो ये भी नहीं चाहते कि हम किसी से भी कुछ ऐसा लड़ाई करें, क्योंकि वो क्या चाहते हैं कि हम एक दूसरे से मेल मिलाप से रहे। तो आप लोग मुझे कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या आप इस वचन को समझ पा रहे हैं, ताकि मुझे भी पता चले कि आप इस वचन को सुन रहे हैं और अपने जीवन में लागू भी करेंगे, क्योंकि आपको इसे करना है। कर्म बिना विश्वास व्यर्थ है। विश्वास कर रहे हैं, चाहे आप कितना भी विश्वास करें, कर्म नहीं करेंगे तो वो व्यर्थ ही है। कर्म करना बहुत ज़रूरी है। विश्वास और कर्म दोनों साथ में होना चाहिए। ऐसा भी नहीं कि सिर्फ आप कर्म करें विश्वास ना करें, विश्वास करें और कर्म ना करें, नहीं, दोनों साथ में होना चाहिए। अब आप लोग मुझे कमेंट कर कर पूछ, कुछ भी पूछ सकते हैं, अगर आपको कुछ पूछना है तो फिर मैं इस वचन के लिए फिर प्रार्थना करेंगे, ताकि ये वचन आप लोगों के जीवन में कार्य करे। और जितने भी भाई बहनों ने जो प्रार्थना के लिए जो रिक्वेस्ट दिया है, उन सब के लिए भी मैं प्रार्थना करूंगी।
Praise the Lord brother. Bible में कौन सी जगह लिख रहा है ये वचन? ब्रदर ये मरकुस ग्यारह अध्याय का बाईस से छब्बीस तक है। जितने, जितनों को नहीं पता था तो मैंने फिर से रिपीट कर दिया है ताकि आप लोग बाइबल निकाल कर ये वचन पढ़े और इसके द्वारा कार्य करें। और मैं एक और चीज़ आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि जितने लोग मेरे वीडियोस को देखते हैं, आप सभी जब आप मेरे वीडियोस को देखने के बाद कमेंट करते हैं आमीन हालेलुया, आमीन हालेलुया कमेंट करते हैं, तो आपको सिर्फ कमेंट नहीं करना है कि आमीन, आपको मुंह से बोलना है। क्योंकि कई बार हम सोचते हैं, देखते हैं, वीडियोस भी देखते हैं, कोई भी वीडियो देखा आमीन टाइप कर दिया, लेकिन उस आमीन टाइप करने का कोई फ़ायदा नहीं अगर आप विश्वास के साथ अपने मुंह से नहीं बोलेंगे और अपने जीवन में उस वचन के द्वारा, उस वचन को जब आपने सुना उसके बाद आप अपने जीवन में जब बदलाव लाने की कोशिश नहीं करेंगे, अपने चाल चलन में बदलाव नहीं लाएंगे, अपने बोली विचार में, अपने सोच में, तो फिर उसका कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो जो आपने वीडियो देखा उस वचन को सुने और उसके अनुसार आप चलने की कोशिश भी करें। मेरे सिस्टर के लिए प्रार्थना कीजिए, ज़रूर उनके लिए करेंगे। जॉर्ज ब्रदर ने कमेंट किया है कि विश्वास को हम कैसे बढ़ा सकते हैं। देखिए, हर एक व्यक्ति का विश्वास अलग-अलग होता है। कोई विश्वास में ज़्यादा मजबूत होता है, कोई विश्वास में कम होता है, लेकिन जिसका जैसा विश्वास होता है उनके लिए वैसा ही होता है। अब हम विश्वास को कैसे बढ़ा सकते हैं? प्रार्थना करें, आराधना करें, वचन पर ज़्यादा ध्यान लगाएं, क्योंकि जब आप ऐसा करेंगे, जब आप परमेश्वर के इन कामों को करेंगे तो आपके जीवन में परीक्षाएं आएंगी और वो परीक्षाएं जो होंगी वो इतनी भारी परीक्षा में जब आप पढ़ेंगे तब अब क्या होगा, आपका विश्वास कमज़ोर होने लग जाएगा। लेकिन अगर उसी वक्त आप ये विश्वास करेंगे कि नहीं, परमेश्वर मेरे साथ है, कुछ नहीं होगा, परमेश्वर सब ठीक कर देंगे, तो ऐसा करने से आपका विश्वास, जब आप उस परीक्षा को सफल हो जाएंगे, उस परीक्षा में सफल हो जाएंगे, उसको क्लियर कर देंगे, तो आपका विश्वास मजबूत होगा। ऐसे कर करके जब आप आगे बढ़ते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे, मेहनत करेंगे, कितनी भी परीक्षाएं आ जाए आ जाए, लेकिन अगर आप दृढ़ रहेंगे, खड़े रहेंगे उसके सामने भी, क्योंकि परमेश्वर आपके साथ होंगे, तब आपका विश्वास अपने आप बढ़ता जाएगा, मजबूत होगा। प्रार्थना भी कर सकते हैं कि परमेश्वर मेरा विश्वास मजबूत हो, जो आने वाली परीक्षा है, जो आने वाली मुसीबतें हैं, विपत्ति है, परेशानी है, उसका मैं सामना कर सकूं, इसके लिए आप मुझे शक्ति दे, सामर्थ्य दे, साहस दे, स्ट्रेंथ और करेज मिले, ताकि उसका सामना कर सके। क्योंकि हमें परेशानियों को देख करके भागना नहीं है, उसका सामना करना है। और विपत्ति को आते देखकर डरना भी नहीं है, क्योंकि परमेश्वर ने हमेशा डरने के लिए मना किया है।
<clears throat> टोपो भाई आईडी है ये, इन्होंने लिखा है, सिस्टर मुझे सपने में शैतान दरवाज़ा दरवाज़ा है, इसका मतलब क्या होता है? ब्रदर शायद आपने मिस टाइप कर दिया, शायद आपने डराता लिखा होगा, शैतान सपने में डराता है। देखिए, शैतान तो चाहे आप सपने में देखें कि आपके पीछे कोई भाग रहा है, सांप सांप को शैत मतलब सांप को अपने सपने में देखे, या कुछ भी ऐसी चीज़ें देखे जो बाइबल के अनुसार, क्योंकि हम सपने का मतलब कैसे समझ सकते हैं बाइबल से? बाइबल आप पढ़ें, जब आपके अंदर बाइबल का ज्ञान होगा आप समझ पाएंगे कि कौन सा सपना परमेश्वर की ओर से और कौन सा सपना शैतान की ओर से है। क्योंकि जो शैतानी सपना होता है वो आपको समझ आ जाएगा कि वो बाइबल में क्या दिया हुआ है। तो शैतान तो सपने में इसलिए, और आपने पूछा कि सपने में क्यों डराता है, शैतान डराता है इसलिए ताकि जो आप, शैतान क्यों डराएगा? जब शैतान को आपसे फ़र्क पड़ रहा है, शैतान को फ़र्क पड़ रहा है कि आप परमेश्वर के रास्ते में आगे बढ़ रहे हैं, और वो यही नहीं चाहता कि आप आगे बढ़े, क्योंकि वो जानता है कि आप तो स्वर्ग के राज्य में चले जाएंगे। और शैतान क्या चाहता है? शैतान की भी सेना है, उसके भी स्वर्गदूत है, तो वो क्या चाहते हैं? शैतान चाहता है कि आपको भी अपने साथ नरक के कुंड में लेकर जाए, क्योंकि उसे पता है कि आप, उसे पता है कि वो खुद नरक में जाएगा, इसलिए वो अपने लोगों को तैयार कर रहा है। तो आज अगर आप अपने जीवन को शैतान के हाथ में देना चाहते हैं, उनके गुलाम बनना चाहते हैं, तो वैसे ही काम करें संसार जैसे काम। लेकिन अगर आप उस नरक की आग में जाने से बचना चाहते हैं और चाहते हैं बुरे सपने भी ना आए, तो परमेश्वर के रास्ते में चले, आगे बढ़े। आपको कॉन्टैक्ट नंबर ज़रूर देखिए, जिनको भी प्रेयर करवाना है तो यूट्यूब चैनल में मेरा नंबर ऑलरेडी दिया दिया हुआ है, कॉन्टैक्ट नंबर, आप वहाँ से देख सकते हैं, मुझे कॉल कर सकते हैं, या फिर कॉल करने से पहले मैसेज कर दीजिएगा ताकि आ, मैं आपसे आपके लिए प्रार्थना करूँ। आई प्रॉब्लम है, ठीक है, प्रेयर करेंगे। Jesus love nine zero nine zero ID ने पूछा है, ये ब्रदर ने पूछा है, सबसे छोटा वचन क्या है बाइबल में? सबसे छोटा वचन तो देखिए, वचन तो बहुत सारे हैं बाइबल में लिखा हुआ है, लेकिन सबसे छोटा वचन यही है कि यीशु रोया। यही सबसे शॉर्टेस्ट बाइबल वर्स है। और वैसे हम अगर इस चीज़ में ध्यान दें कौन सा छोटा वचन है कौन सा बड़ा वचन, इससे कुछ नहीं है होता है। हमें ध्यान इस चीज़ में देना है कि परमेश्वर का वचन क्या कहता है, और परमेश्वर की इस व्यवस्था में एक एक शब्द का बहुत ही गहरा मतलब होता है।
सक्सेस दीदी मेरे लिए प्रेयर करिए लाइफ में सक्सेस के लिए। सिस्टर मैं आपके लिए ज़रूर प्रार्थना करूँगी, लेकिन जिस तरह से आज जो हमने सामर्थ्य वचन सीखा है, आप मुँह से बोलिए कि जो मेरे सामने जो फेलियर का जो पहाड़ है, एक तरह से जो कुछ लोग ऐसा होता है कि कुछ लोग अपने जीवन में हर वक्त हर काम में फेलियर होते हैं। तो अगर आप सफलता पाना चाहते हैं तो बोले कि मेरे सामने जो फेलियर का जो पहाड़ है, ये माउंटेन है, वो उखड़ कर समुद्र में चले जाए, आपके लिए हो जाएगा। विश्वास करें, संदेह ना करें, आपके लिए हो जाएगा। विश्वास करना कि ये हो चुका है। जब आप अपने मुँह से ये बोले तो विश्वास करना कि हो गया है। प्रभु यीशु मसीह आप पे अपनी अनुग्रह बनाए रखे। आमीन ब्रदर। मेरा कमर पैर, मेरा कमर पर दो साल से दर्द होता है। कितना भी बड़ा दर्द हो, कोई भी शरीर के अंग में दर्द हो, सब दूर होता है। लेकिन आपको क्या करना है? वचन के अनुसार चलना है। जो अभी आज जो जीवित और सामर्थ्य वचन आप लोगों के साथ शेयर किया गया, उसके अनुसार चले। परमेश्वर आपके हर एक रोग को, हर एक पीड़ा को दूर करेंगे। दीदी ऐसे आप लाइव आइएगा, आज बहुत अच्छा लगा। मुझे भी बहुत अच्छा लगा सिस्टर कि आप लोग सिस्टर्स ब्रदर्स इतने सारे जुड़े हैं और बातें भी कर रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है। आप लोग वचन को सुनने के लिए जुड़े हैं, अपना कीमती समय निकाल कर, तो परमेश्वर आप सभी को बहुत आशीष दे और बहुत आगे बढ़ाए। आप लोग भी, क्योंकि हम सबको क्या करना है, हमारी सोच ये कभी भी नहीं होनी चाहिए कि सिर्फ मैं बाइबल पढ़ूँ, मैं प्रार्थना करूँ और परमेश्वर के रास्ते में आगे बढ़ूँ। नहीं, हमारी हमेशा ये सोच होनी चाहिए। जब आप नया नियम में पढ़ेंगे, लिखा हुआ है, साफ लिखा हुआ है कि हमारा ये सोच होना चाहिए कि लोग हमसे भी ज़्यादा आगे बढ़े, हमें ये सोचना है। लेकिन आज लोग ये सोचते नहीं, क्योंकि लोग क्या देखते हैं कि अगर कोई ज़्यादा सफलता किसी को मिल जाती है तो जलन रखने लग जाते हैं, ईर्ष्या रखने रखने लग जाते हैं कि ये कैसे मुझसे आगे जा सकता है। लेकिन परमेश्वर के लोगों के अंदर डाह, ईर्ष्या नहीं होती है। हमें ये हमेशा सोचना है, ये प्रार्थना भी करना है दूसरे के लिए कि वो मुझसे भी आगे जाए और बड़े बड़े काम करे परमेश्वर के, क्योंकि परमेश्वर हर एक व्यक्ति को अपने कामों के लिए इस्तेमाल करता है, चाहे आप अनपढ़ हो, पढ़े लिखे हो, कोई भी हो, किसी भी धर्म से हो, किसी भी जाति से हो। परमेश्वर किसी का धर्म या जाति देखकर उसका उनके जीवन में काम नहीं करते हैं। परमेश्वर के लिए सब बराबर है और वो हर एक व्यक्ति से बहुत प्रेम करते हैं।
आँखें को चश्मा लगा है और मैं चश्मा नहीं पहनता, पहनना चाहता। प्रतीक ब्रदर, ज़रूर ब्रदर, मैं आपके लिए प्रार्थना करूँगी। ये सब होता है, कुछ श्राप होते हैं हमारे जीवन में, कुछ बंधन होते हैं जो नहीं जा पाता है कुछ कारण से, कुछ पाप से, और हो सकता है कि क्षमा नहीं करने की वजह से भी। तो इसलिए अगर आपने किसी के प्रति कोई गलती की है तो आप उन्हें क्षमा कर दीजिए, और किसी ने आपके प्रति गलती किया तो उन्हें क्षमा करे। मलिक, यस सिस्टर जी, आप हर रोज़ लाई, लाइव में आएंगे ना, मुझे भी देखकर बहुत अच्छा लगा। Okay, God bless you sister. दीदी मेरी शादी के लिए प्रेयर करो। ओके ब्रदर। आपकी खुद की, जॉर्ज ब्रदर ने कमेंट किया, आपकी खुद की चर्च भी है? नहीं, मेरा खुद का तो चर्च नहीं है। और इसी तरह से मैं ये लाइव में आती हूँ। तो एक तरह से आप देख सकते हैं कि यही कलीसिया है, क्योंकि परमेश्वर ने इस तरह से पुराने समय में क्या होता था कि घर घर जा कर के इस काम को करना पड़ता था, और आज भी ये काम होता है। लेकिन जब से ये मोबाइल फ़ोन आया है तो परमेश्वर ने इस काम को इस तरह कर दिया है कि हम लाइव आकर के वीडियोस के माध्यम से हम वचन को शेयर कर सकते हैं। तो जितने आज मसीह भाई बहन इस इंस्टाग्राम में, इस इंस्टाग्राम अकाउंट में मुझसे जुड़े हुए हैं, तो यही है कि यही कलीसिया है। और सबसे ज़रूरी बात यह है कि आपको किसी पास्टर से या किसी भी परमेश्वर के दास से जुड़े रहना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि परमेश्वर क्या करते हैं कि कभी-कभार हमारी प्रार्थना को नहीं सुनते हमारे पाप की वजह से, हमारे अधर्म के कामों की वजह से। लेकिन जब हमारा कनेक्शन, वो डायरेक्ट नहीं सुनते, लेकिन जब हमारा कनेक्शन परमेश्वर के किसी दास के साथ होगा, वो हमारे लिए प्रार्थना करेंगे, हमारे ऊपर जो पाप होगा उसे हटाएंगे, एक तरह से प्रार्थना करेंगे, तो तब क्या होगा, परमेश्वर भी, हम परमेश्वर से कनेक्ट हो पाएंगे। तो इसलिए हमें संगति में भी रहना बहुत ज़रूरी है। Yes, God bless you everyone. Jesus में अक्षय ब्रदर ने कमेंट किया, जीसस में लड़के और लड़की की शादी जुड़ जाए, ऐसा कोई उपाय कीजिए। हर चीज़ का सॉल्यूशन बाइबल में दिया हुआ है। प्रार्थना करें, परमेश्वर अपने सही समय पर सब कुछ पूरा करते हैं। समय से पहले कुछ नहीं होता, समय के बाद कुछ नहीं होता है, सब कुछ राइट टाइम पर होता है। वचन क्या कहता है कि परमेश्वर के बलवंत हाथ के नीचे दीनता से बने रहो, जिससे वो तुम्हें उचित समय में बढ़ाए।
प्रार्थना के समय मुझे नींद क्यों आता है बहुत? टोपो भाई ने ये पूछा है कि प्रार्थना के समय नींद क्यों आता है? इसलिए आता है क्योंकि शैतान कभी ये चाहेगा कि आप वचन को सुने, कभी ये चाहेगा कि आप प्रार्थना परमेश्वर से करें, क्योंकि प्रार्थना करना क्या होता है, जब आप परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं उनकी उपस्थिति में जाकर, तो आप परमेश्वर से बातें करते हैं, आप परमेश्वर से जुड़े रहते हैं। अगर आपके जीवन में प्रार्थना बहुत कम है, आप प्रार्थना नहीं करते, इसका मतलब परमेश्वर का कनेक्शन नहीं है आपके साथ, आप परमेश्वर से कनेक्टेड नहीं है। तो इसीलिए तो शैतान क्या चाहता है कि आपका कनेक्शन टूट जाए, आप परमेश्वर से दूर हो जाए। तो प्रार्थना में बने रहे और प्रार्थना करें कि आप, आज लोगों के अंदर ये होता है आलसीपन की जो आत्मा होती है, ये आलसीपन की वजह से ही बहुत सी काम, बहुत सी चीज़ें, बहुत से काम हम नहीं कर पाते हैं। जब प्रार्थना करने का मन तो होगा, वही है कि वचन में लिखा है कि आत्मा तो तैयार है परंतु शरीर दुर्बल है। आत्मा में हम तैयार हैं लेकिन शरीर ही बोलेगा कि नहीं, थोड़ा सा सो जाते हैं, बाद में प्रार्थना कर लेंगे, बाद में वचन पढ़ लेंगे। लेकिन हमें, हम जिस काम को सोचते हैं कि बाद में कर लेंगे, वही काम हम नहीं कर पाएंगे। इसलिए जो करना है उसी वक्त करें आप, वरना शैतान रुकावट डालता है, इसलिए नींद और ये सब आता है। साइलेंट ऋतिक ब्रदर ने कमेंट किया है, पहला कुरिन्थियों पंद्रह अध्याय, सो सो हे मेरे प्रिय भाइयों, दृढ़ और अटल रहो और प्रभु के काम में सर्वदा बढ़ते जाओ, क्योंकि यह जानते हो कि तुम्हारा परिश्रम प्रभु में व्यर्थ नहीं है। आमीन। ये वचन सभी भाई बहन के जीवन में कार्य करे, क्योंकि सचमुच जो आज आप प्रार्थना कर रहे हैं, जितना समय आप परमेश्वर को दे रहे हैं, वो परिश्रम जो आप प्रभु में कर रहे हैं वो व्यर्थ नहीं जाएगा। जितना आप परमेश्वर को दे रहे हैं उसका एक ना एक दिन परमेश्वर आपको प्रतिफल जरूर देंगे। रोज़ तो मैं लाइव नहीं आ पाऊँगी ब्रदर, लेकिन कोशिश करूँगी बीच बीच में आओ और इसी तरह से आप लोगों के साथ वचन शेयर करूँ। और आप लोग जो शॉर्ट वीडियोस देखते हैं वो शॉर्ट वीडियोस को शेयर भी करिएगा, क्योंकि कुछ भाई बहन ये सोचते हैं कि मैं शेयर करने के लिए इसलिए बोलती हूँ ताकि आ, मेरा वीडियो आगे बढ़े या ऐसा व्यूज़ के लिए, पर ऐसा नहीं है। वचन इसलिए हमें शेयर करना ज़रूरी है ताकि जब आप शेयर करेंगे दूसरों तक, तभी तो परमेश्वर का वचन पहुंच पाएगा सभी लोगों तक। अगर आप सिर्फ खुद देख लिया, आमीन टाइप कर दिए, तो आपने सुना अपने तक ही रखा, लेकिन अगर आप सचमुच चाहते हैं कि और लोग भी परमेश्वर के रास्ते में आगे बढ़े तो वीडियोस को ज़रूर शेयर करिया करा करिएगा। प्लीज़ प्रे फॉर मी, मुझे बहुत सा सांस चढ़ता है। दीदी मेरा एग्ज़ाम है, इसके लिए भी जितने सिस्टर्स और ब्रदर्स का एग्ज़ाम है उस सब के लिए भी अभी प्रार्थना करते हैं।
दीदी वचन कहता है, आत्मा तो तैयार परंतु शरीर दुर्बल है, पर मुझे लगता है मेरा आत्मा दुर्बल है पर शरीर तैयार है। क्या आत्मा दुर्बल हो सकती है क्या? देखिए, अगर आप शरीर में एक्टिव है हर काम को करने के लिए, लेकिन आत्मा में कमज़ोर है तो आज सारे संसार के लोग तो यही कर रहे हैं। शरीर के, शरीर में तो अब वो एक्टिव ही है, वो हर काम को करने के लिए आज लोग क्या करते हैं? सुबह सुबह उठ करके जॉगिंग करने जाएँगे, एक्सरसाइज करेंगे, जिम जाएँगे, ये सब काम करने के लिए वो फिजिकली एक्टिव है, लेकिन वो आत्मा में दुर्बल है। तो ऐसा हो सकता है कि हम शरीर में तो एक्टिव रहे लेकिन आत्मा में दुर्बल रहे। लेकिन हमें किसमें एक्टिव रहना है, किसमें हमें मजबूत रहना है? हमें आत्मिक और शारीरिक दोनों तरह से मजबूत रहना है। ऐसा नहीं है कि हम प्रार्थना तो कर रहे हैं लेकिन आलसीपन है हमारे अंदर, दोनों हमारे अंदर होना चाहिए। हमें शारीरिक रूप से भी मजबूत बने रहना है और आत्मिक रूप से भी मजबूत रहना है। जॉब छूट गया है ब्रदर, कोई बात नहीं। कुछ काम कभी कभार हमारे जीवन में ऐसा होता है जब वो हमसे दूर हो जाता है, वो चीज़ें, वो लोग, तो परमेश्वर हमें बेस्ट देना चाहते हैं, इसलिए ऐसा होता है। तो इसमें चिंता नहीं करना है, अपनी सारी चिंता परमेश्वर को देना है और प्रार्थना करना है, परमेश्वर सब कुछ पूरा करेंगे। मेरे लिए प्रार्थना कर दीजिए ताकि मेरा मन प्रेयर में लगा रहे। प्रेयर करती हूँ तो पर मेरे मन कहीं और लगा रहता है। ऐसा सबके साथ होता है। कई बार हम प्रार्थना तो कर रहे होते हैं पर हमारा ध्यान कहीं और होता है। और कभी भी हमें लोगों को दिखाने के लिए प्रार्थना नहीं करना है। कई बार हम ऐसा भी करते हैं। प्रार्थना करें तो सच्चाई से जब हम करेंगे, पूरे मन से, पूरे हृदय से, पूरे तन से, तो हमारा मन परमेश्वर की तरफ ही होगा, हमारा मन भटक ही नहीं सकता है। मन क्यों भटकता है? जब हमारे मन में चिंता होती है, मुझे तो खाना बनाना है, मुझे तो सोना है, अभी मुझे आगे ये काम करना है, मुझे कल अपना नौकरी पे जाना है, कल स्कूल जाना है, कल एग्ज़ाम है, इतनी सारी प्रॉब्लम्स है, तो जब हम इस बारे में सोच रहे होते हैं तो हम मन परमेश्वर की तरफ नहीं लगा पाएंगे। लेकिन जब हम उस उन चीज़ों को एक तरफ साइड कर देंगे और ये सोचेंगे कि नहीं, चाहे कितनी भी परेशानियां, परमेश्वर तो साथ है, तब हम सच्चाई से प्रार्थना कर पाएंगे और हमारा मन भी इधर उधर नहीं भटकेगा। इसीलिए परमेश्वर कहते हैं कि तुम मुंह से तो मेरा आदर करते हो परंतु तुम्हारे मन मुझसे दूर है। सिस्टर प्रे ठीक है, जो भी प्रॉब्लम्स है सब दूर होगा। अब मैं सिस्टर मेरी लाइफ प्रेयर कीजिए गॉड। ओके, सबके लिए प्रेयर करेंगे। अमित ब्रदर ने कमेंट किया है, शैतान क्यों नहीं मर सकता दीदी? अगर शैतान हमें लगत काम करवाता, गलत काम करवाता है तो उसका भी न्याय होना चाहिए। शैतान, परमेश्वर न्यायी परमेश्वर है, वो न्यायी है, वो धर्मी है, वो सर्वशक्तिमान है, वो सबका न्याय करते हैं। ऐसा नहीं है कि परमेश्वर हम इंसान के साथ जब वो न्याय करते हैं, भले ही हम इंसान आपस में एक दूसरे के साथ अन्याय करें, पक्षपात करें, एक दूसरे को ऊँचा दिखाए नीचा दिखाए, हम इंसान ऐसा कर सकते हैं। चर्च में भी कई बार ऐसा होता है, घर परिवार में भी ऐसा होता है, हर जगह ऐसा होता है, लेकिन परमेश्वर किसी का पक्षपात नहीं करते क्योंकि वो न्यायी परमेश्वर है। इसलिए आप जो सोच रहे हैं कि शैतान का भी न्याय होना चाहिए, तो शैतान को भी पता है कि जब ये संसार का सब कुछ ये जब अंत हो जाएगा, तो उस अंत के दिनों में जब जो लोग धर्म के काम किए होंगे, परमेश्वर के रास्ते में सही रीति से चले होंगे, जिनका न्याय किया जाएगा, तो तो स्वर्ग में जाएँगे। लेकिन शैतान को भी पता है कि उसे कहाँ जाना है, नरक में जाना है। तो परमेश्वर ने उसके साथ भी न्याय ही किया है। सबके साथ परमेश्वर न्याय करते हैं क्योंकि वो न्यायकर्ता परमेश्वर है। जो जैसा करेंगे उसको वैसा ही फल मिलेगा, जैसा बीज बोएँगे वही काटेंगे। कार्तिक ब्रदर मेरा कमेंट नहीं पढ़, कमेंट नहीं पढ़ रहे। देखिए ब्रदर, आ, कुछ कमेंट्स जो है वो ऊपर चले जा रहे हैं, इसलिए मैं नहीं पढ़ पाई। तो आप लोग अगर कुछ बोलना चाहते हैं फिर से कमेंट कर सकते हैं। तबीयत खराब है, कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा। प्रार्थना करते हैं आप, ठीक है? तो आप सभी विश्वास के साथ इस प्रार्थना को रिसीव करिएगा। और एक प्रार्थना मैं ऐसा करूँगी, उसको आपको मुँह से इस लाइव को जब आप देख रहे हैं तो आपको भी बोलना है। किसी को भी परेशान नहीं होना है, चिंता नहीं करना है, क्योंकि परमेश्वर हमारे साथ है। हमें उनको अपनी परेशानी को, चिंताओं को दे देना है। तो प्रार्थना करते हैं। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने ये सुंदर समय दिया कि आपके इस जीवित और सामर्थी वचन को भाई बहनों के साथ शेयर कर पाए, इसके लिए आपका धन्यवाद करते हैं। और आपका जो वचन आज हमने पढ़ा विश्वास के द्वारा, आज हमारे लिए हर कुछ संभव हो यीशु मसीह के नाम में, क्योंकि सब कुछ संभव है यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हम सबका, हम सभी मसीह भाई बहनों का विश्वास मजबूत हो, हम विश्वास में बढ़ते जाए, दृढ़ रहे, धीरज धरने वाले बनने पाए, किसी बात की संदेह ना करे। और विश्वास, हे पिता परमेश्वर, मैं प्रार्थना करती हूँ आज जितने भाई बहन इस लाइव को देख रहे हैं, ये जैसा विश्वास करे वैसा आज इनके लिए हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। इनके लिए जो भी परेशानियाँ हैं, इनके शरीर में जो भी रोग है वो दूर हो जाए। इनका जो भी परीक्षा चल रही है या आने वाली परीक्षा में वो सफल होने पाए। आप इन्हें बुद्धि दे, ज्ञान दे, समझ दे, जो बुद्धि आपकी ओर से मिलती वो खत्म नहीं हो सकती है। हालेलुया। इसलिए मैं प्रार्थना करती हूँ पिता, इनके जीवन में जो भी समस्याएँ हैं उसका सामना करने के लिए आप इन्हें बल, ताकत और सामर्थ्य दे, ताकि वो उसके सामने खड़े रह सके, उससे डरे नहीं। इनके सामने, इनके अंदर जो डर है वो खत्म होने पाए, परंतु आपका भय इनके अंदर होने पाए। हालेलुया। प्रार्थना करती हूँ पिता परमेश्वर, उनके जीवन में जो कर्जा है वो दूर होने पाए, दूर होने पाए। कैसे भी पैसे से संबंधित समस्या है वो दूर हो जाए यीशु मसीह के नाम है। इनके विश्वास के द्वारा आप इनके जीवन में कार्य करें, अपने जीवन में चंगाई, छुटकारा और अद्भुत चमत्कार को देखने पाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम है। आपको ये जो पावरफुल और लिविंग वर्ड है, जो दो धारी तलवार है, जो गांठ गांठ को और गूदे गूदे को छेद करता है, ये वचन जो आज जो लोगों के साथ पिता परमेश्वर आपने बताया है, पिता परमेश्वर आपने मुझ में होकर के इस वचन को बोला है, तो ये वचन सभी के जीवन में, सारी दुनिया वाले लोगों के जीवन में ये वचन कार्य करे। किसी के आंखों में समस्या है, किसी के पैर में, किसी के कमर में, कैसी भी समस्या है वो उससे आजाद हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। सभी के मनों को और सब कुछ को आगे के इस कार्यक्रम को भी आपके बलवंत हाथों में सौंपती हूँ। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में इस प्रार्थना को मांगते हैं, आमीन, आमीन, आमीन। तो अब आप लोग विश्वास के साथ रिसीव करें, आमीन बोले, और उसके बाद आपको ये प्रार्थना में मेरे पीछे पीछे बोलना है, अपने आंखों को बंद करना है और अपने हाथों को भी उठाना है, और इस प्रार्थना को जिस तरह से अभी मैं बोलूंगी वैसे ही आपको भी बोलना है। जितने भी शैतान के जलते तीर हैं, दुष्ट के सब जलते हुए तीरों को बुझा देते हैं। आप मेरे साथ इसे रिपीट करिए, दुष्ट के सब जलते हुए तीरों को बुझा देते हैं और सारे शैतानी कार्य को आग लगा देते हैं, जला देते हैं, अंधा कर देते हैं, आग लगा देते हैं, जला देते हैं, अंधा कर देते हैं। मेरे पीछे पीछे बोलना है। सारे दुष्ट कार्य को बांध देते हैं, नष्ट कर देते हैं, शून्य बना देते हैं, राख बना देते हैं, ढा देते हैं यीशु मसीह सामर्थी के नाम से। यीशु नाजरी के नाम से सारे बंधन टूट जाए, सारे श्राप टूट जाए। तो आप इसे पीछे पीछे रिपीट करें और विश्वास के साथ बोले आमीन। और इस वचन के द्वारा परमेश्वर आप सभी को छुए और आजाद करे यीशु नाजरी के नाम में। सभी को भरपूरी से परमेश्वर आशीष दे। आप देखेंगे कि आपके जीवन में जो परेशानियां हैं वो बिल्कुल अब नहीं रहेंगी, क्योंकि आपका विश्वास इस वचन के द्वारा आज मजबूत हुआ है। विश्वास करना आपको कि आपकी हर तरह की परेशानी सब कुछ दूर हो चुका है, चुका है। विश्वास करेंगे तभी होगा और मुंह से भी बोलना है, क्योंकि कर्म बिना विश्वास व्यर्थ है। बहुत अच्छी बात है, सभी भाई बहन आमीन कमेंट किए हैं। सभी को परमेश्वर बहुत आगे बढ़ाए और आपकी हर एक ज़रूरतों को परमेश्वर पूरा करे, संभाल के रखे और अपने अनुग्रह रूपी ढाल से घेर के रखे।
सिस्टर नवीन ब्रदर कमेंट किया, सिस्टर मैं मोटरसाइकिल लेना चाहता हूँ, मेरे लिए प्रार्थना करें। आप परमेश्वर से जो कुछ मांग रहे हैं परमेश्वर आपको देंगे, लेकिन हमें ये भी देखना है कि क्या वो चीज़ें जो जो बातें हम परमेश्वर से प्रार्थना में मांग रहे हैं वो परमेश्वर की इच्छा के अनुसार है, वो परमेश्वर की महिमा के लिए या सिर्फ हम अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए मांग रहे हैं। क्योंकि कई बार हम लोग क्या सोचते हैं कि परमेश्वर से तो जो हम बोलेंगे वो करेंगे, भले ही वचन में लिखा है कि मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, लेकिन हमें अच्छी इच्छा से, जब हम सही इच्छा से परमेश्वर से मांगते हैं वो हमें देते हैं। हम हर एक चीज़ जो परमेश्वर हमें देते हैं, अच्छा घर रहने के लिए देते हैं, अच्छा कपड़ा पहनने के लिए देते हैं, ये सबसे हम परमेश्वर की महिमा कर सकते हैं। क्योंकि परमेश्वर जो चीज़ हमें देते हैं वो क्यों देते हैं कि हम उसके द्वारा परमेश्वर की महिमा करें। पाँव में दर्द है, the motorcycle. Sister आपको भी प्रभु ब्लेस करे। ओके आमीन सिस्टर, परमेश्वर आपको भी आशीष दे। वैसे अभी मुझे नहीं पता आप सिस्टर हैं ब्रदर। प्लीज़ सिस्टर मेरे लिए प्रार्थना करें, मेरा तबीयत हमेशा ख़राब रहता है। कोई बात नहीं, परमेश्वर अगर आप इस प्रार्थना को अभी जो किए हैं, आप इसमें जुड़े हैं, तो मेरा विश्वास है कि आपको परमेश्वर ज़रूर चंगाई देंगे। संगीता सिस्टर, मेरे सिस्टर मनीषा के लिए प्रेयर कीजिए, उनको कैंसर का सिम्टम्स है और आज फाइनल रिपोर्ट आने वाला है। कोई बात नहीं सिस्टर, सब कुछ संभव है यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। कितनी भी बड़ी बीमारी क्यों ना, वो परमेश्वर के सामने कुछ भी नहीं है। आपकी जो परेशानियां हैं, आपके जो कुछ भी है, कैंसर, ये कुछ भी नहीं है परमेश्वर के सामने, क्योंकि सबसे बड़े परमेश्वर हैं और वो सब कुछ कर सकते हैं। तो फिर हमें परेशान, जब हम अपनी परेशानियों को ही बड़ा समझने लगते हैं तो फिर क्या होता है कि परेशानियां ही हमें दबा देती हैं, वो बीमारियां ही हमें दबा देती हैं, क्योंकि हम उसे बड़ा समझ रहे होते हैं। मनदीप ब्रदर, दीदी मेरे को वचन नहीं समझ आता। देखिए, जब तक परमेश्वर की ओर से हमें बुद्धि नहीं मिलेगा हम वचन को नहीं समझ पाते हैं। इसलिए परमेश्वर से बुद्धि मांगे, क्योंकि वचन कहता है जिसके पास बुद्धि की घटी वो परमेश्वर से मांगे और वो बिना उल्हाना के वे उदारता से देंगे। पवित्र आत्मा की आप मदद ले सकते हैं, क्योंकि परमेश्वर ने पवित्र आत्मा हमें दिया है, वो हमारी मदद करते हैं।
सिस्टर मेरी मम्मी के लिए प्रार्थना करिएगा कि वो चलने लगे। ओके सिस्टर, अब मैं जितने भी और कुछ पूछ सकते हैं अगर आपको पूछना है तो। मैं अभी कुछ ब्रदर या सिस्टर को, मुझे नहीं पता चल पाएगा कि कौन ब्रदर सिस्टर है, लेकिन किसी एक को मैं ऐड करूँगी, कोशिश करूँगी एक दो को ऐड कर पाऊँ। तो आप लोग अगर ऐड होना चाहते हैं तो रिक्वेस्ट सेंड कर दीजिएगा, मैं किसी एक का एक्सेप्ट कर लूँगी। वीर ब्रदर, जय मसीह की बहन, मेरे लिए प्रार्थना करे, सेवकाई के लिए भी ज़रूर। परमेश्वर आपके जिस काम के लिए परमेश्वर ने आपको चुना है, हर एक व्यक्ति को परमेश्वर अपने कामों के लिए चुनता है, अपने सेवा के लिए, तो उसमें परमेश्वर आपको आगे बढ़ाएंगे। तो मैं काजल सिस्टर दीदी मुझे भी ऐड करिए, मेरी बुद्धि की बढ़ोतरी के लिए प्रेयर करें। परमेश्वर सभी को बुद्धि ज्ञान समझ दे। किसी एक सिस्टर या ब्रदर को मैं ऐड करती हूँ। मिनट, आप लोग रिक्वेस्ट यहाँ पर सेंड कर सकते हैं ताकि मैं ऐड करूँ आप लोगों को। मैं अनामिका तिग्गा सिस्टर को ऐड करती हूँ। एग्ज़ाम के लिए प्रेयर जी सिस्टर। शायद अनामिका सिस्टर अभी लाइव में नहीं है, कोई बात नहीं। मेरे बेटे को हेपेटाइटिस तो बनती है कि प्रार्थना इसके नाम से चेतन भाई। ओके मिस्टर प्रतीक ब्रदर, जवानी के पापों से दूर कैसे रहें, प्लीज बताइए। पाप हर किसी के जीवन में होता है, चाहे आप छोटे बच्चे हो या फिर जवान हो, बूढ़े हो, हर कोई पाप करता है। लेकिन पाप से दूर कैसे रहे, इस पर एक पर्टिकुलर वीडियो मैंने, दो तीन वीडियो पार्ट मैंने बनाया है, आप यूट्यूब चैनल में मेरा सर्च करके देख लीजिएगा। वचन के ही द्वारा हम क्या कर सकते हैं, पाप से बच सकते हैं, पाप से बाहर निकल सकते हैं। अगर हम किसी संसारिक मोटिवेशन को देखेंगे, सुनेंगे किसी संसारिक वीडियो को और सोचेंगे उससे हमें मोटिवेशन मिल जाएगा, ऐसे नहीं होता है, क्योंकि उससे हमें नहीं मिल सकता है। परमेश्वर का जीवित और सामर्थ्य वचन ही हमें हर एक पापों से बाहर निकाल सकता है, हमें हर एक परेशानियों से बाहर निकाल सकता है। मसीही मिस मुझे सेवकाई में बहुत समस्या आ रही है। देखिए ब्रदर ब्रदर रुकावटें आती है जब हम परमेश्वर के कामों को करते हैं तो, लेकिन परमेश्वर उसको दूर करते हैं अगर परमेश्वर सब कुछ करेंगे।
आप लोग रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हैं, ऐड होना चाहते हैं तो। वैसे कुछ ब्रदर्स के हैं लेकिन वो शायद अभी लाइव नहीं है इसलिए वो जुड़ नहीं पा रहे हैं। पूनम सिस्टर, आप रिक्वेस्ट, आप जय मसीह की ब्रदर,
जय मसीह।
कहाँ से हैं आप ब्रदर?
सूरत गुजरात से।
ओके, गुजरात से हैं। और आप शुरू से मसीह में हैं?
हाँ।
जी, बहुत अच्छी बात है ब्रदर। आज का आपने वचन सुना?
हाँ सुना सिस्टर।
जी ब्रदर, हमें उस वचन को सुनना है और उसके अनुसार चलना भी है। आपका कोई प्रार्थना रिक्वेस्ट है तो बताइए ब्रदर।
अभिषेक चाहे अभिषेक कैसे आएगा?
क्या ब्रदर?
अनोइंटिंग अभिषेक।
अच्छा, आपको
अभिषेक रहता वो हमको चलाता।
देखिए, जब आप परमेश्वर के रास्ते में बने रहेंगे, प्रार्थना करेंगे, आराधना करेंगे, और जब आप वचन के द्वारा ये सबसे जब आप परमेश्वर से जुड़े रहेंगे, परमेश्वर आपको अपने सामर्थ्य से, अपने अभिषेक से भरेंगे, वो अपने आप ही इस चीज को पूरा करेंगे। जिस तरह से परमेश्वर ने यिर्मयाह में आप पढ़ेंगे पहला अध्याय, तो उसमें साफ लिखा हुआ है, उसमें देखिए वचन आप पढ़ेंगे यिर्मयाह पहला अध्याय का चार से, तो लिखा है, तब यहोवा का यह वचन मेरे पास पहुँचा, गर्भ में रचने से पहले ही मैंने तुझ पर चित्त लगाया और उत्पन्न होने से पहले ही मैंने तेरा अभिषेक किया।
Okay.
तो विश्वास करेंगे तो परमेश्वर देखिए सब कुछ कर सकते हैं। और जरूरी क्या है कि परमेश्वर से जुड़े रहना जरूरी है।
God bless you sister.
Okay brother, God bless you too. Brother आप ये लाइव को एंड, हाँ जी, फर्स्ट टाइम था तो मैं इस लाइव को मैं नहीं समझ पाई थी कि किस तरह से एंड करना है, कोई बात नहीं। और भी ब्रदर ज्वाइन होना चाहते हैं तो ज्वाइन हो सकते हैं, क्योंकि मैंने पिछली बार भी कहा था कि मैं ऐड करूँगी पर मैं नहीं कर पाई थी। अभी रिक्वेस्ट आप सेंड कर सकते हैं अगर आप लाइव में ऐड होना चाहते हैं तो।
रानू सिस्टर, आप रिक्वेस्ट उसमें सेंड करेंगे तभी वो इसमें दिखेगा तो मैं एक्सेप्ट कर पाऊँगी, वरना वो नहीं हो पाएगा। स्पिरिचुअल लाइफ में कैसे बढ़ूं? पाँच साल से मसीह में हूँ। ये मैटर नहीं करता आप कितने साल से मसीह में हैं, मैटर ये करता है कि आप कितना परमेश्वर से जुड़े हुए हैं और उनके प्रेम को समझ पाए। जब आप परमेश्वर के प्रेम को समझेंगे, आप देखेंगे अपने आप आप आत्मिक रूप से आगे बढ़ पाएँगे। काजल कुमारी सिस्टर को ऐड।
हेलो जय मसीह की।
जय मसीह की ब्रदर, कहाँ से आप?
मैं उत्तराखंड नैनीताल से हूँ।
नैनीताल से।
पर आपका चेहरा नहीं दिख रहा है मैम मेरे को।
आ, शायद नेटवर्क प्रॉब्लम होगा ब्रदर, कोई बात नहीं।
ओके मैम।
ओके, और
मैम मेरे लिए ना मेरे मेरे लिए प्रे कर देना आप।
जरूर ब्रदर, मैं प्रार्थना करूँगी आपके लिए। आप प्रार्थना रिक्वेस्ट बता सकते हैं।
जी। मैम मेरी मतलब शादी के लिए मेरी शादी के लिए बहुत रुकावट लगा रखी है लोगों ने तो मेरी शादी के लिए प्लीज़ प्रे कर देना आप।
ओके ब्रदर, कई बार रुकावटें होती हैं, लेकिन जब आप नीति वचन में पढ़ेंगे तो उसमें साफ लिखा हुआ है कि जो भाग पहले उतावली से मिलता है अंत पर उस पर आशीष नहीं होती है। कई चीजें ऐसी होती है जब हमारे जीवन में बहुत पहले मिल जाती है तो वो बहुत ही आशीषित नहीं होगा, लेकिन जिस चीज में देर होता है और जब वो परमेश्वर हमें देते हैं सही समय पर, तो वो बहुत आशीषित होता है। तो परमेश्वर पर बने रहे उस रास्ते में।
यस
ठीक है ब्रदर, प्रार्थना करेंगे।
जी जी। ठीक है मैम।
Okay, God bless you brother. आप डिस्कनेक्ट कर दीजिए ब्रदर।
आप प्रार्थना कर दीजिए एक बार प्लीज़।
जी ब्रदर, एक मिनट
ओके मैम।
ब्रदर, मैं आपको अगली बार आपको लाइव में ज्वाइन करूँगी, फिर आपसे बात करूँगी, ठीक है? अभी आप डिस्कनेक्ट कर दीजिए वाला।
मैम फिर आप मुझसे बात नहीं करोगे क्योंकि आपके जो मतलब इंस्टाग्राम है उसमें बहुत सारे लोग आते हैं। देखो अभी भी 103 लोग देख रहे हैं।
कोई बात नहीं ब्रदर, मैं आपका आईडी मैंने देख लिया है, स्क्रीनशॉट ले ले रही हूँ, आपको पर्सनली मैं मैसेज कर दूँगी।
Okay ma'am thank you.
Okay, God bless you.
तो और भी कोई मसीह भाई बहन जुड़ना चाहते हैं तो रिक्वेस्ट सेंड करिए, मैं एक्सेप्ट करूँगी आपको। वीर ब्रदर आपका मुझे सामने भी नहीं दिख रहा है, इस वजह से मैं आपको एक्सेप्ट नहीं कर पा रही हूँ। जिनका सामने दिख रहा है तो उनका कर ले रही हूँ। Poonam sister praise the Lord brother. जितने नए नए मसीह भाई बहन अभी जुड़े हैं इस लाइव में, परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। जय मसीह की ब्रदर, जय मसीह की ब्रदर।
हेलो। जय वशिष्ठ कैसे हो?
मैं ठीक हूँ ब्रदर, आप कैसे हैं और कहाँ से बोल रहे हैं आप?
बढ़िया जी आप भूल गए मेरे को? आपसे बात हुई थी मेरी। अ, चार दिन पहले आपसे बात नहीं हुई थी?
ब्रदर अभी तो मैंने ध्यान नहीं दिया है क्योंकि बहुत से लोगों को रिप्लाई कर देती हूँ मैं, तभी याद नहीं है।
इनबॉक्स में।
और अगर आपका कोई प्रार्थना रिक्वेस्ट है तो बताइए।
यूसुफ नाम से यूसुफ के नाम से आईडी नहीं है मेरी यूसुफ मसीह के नाम से आईडी है वो।
ओके ब्रदर।
यूसुफ मसीह।
जी।
हाँ जी हाँ जी।
जी ब्रदर, मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
और कैसे हो दीदी आप ठीक हो?
आज का आपने वचन सुना था?
नहीं मैं तो अभी आया हूँ मैं तो अभी आया हूँ ना बाहर था पहले मैं अभी घर पे आया हूँ मैं।
कोई बात नहीं। आज का जीवित और सामर्थ्य वचन यही था कि हमें विश्वास करना है और संदेह नहीं करना है, तभी परमेश्वर हमारे सामने जो पहाड़ है, बीमारी का, कर्जे का, नौकरी का या किसी भी चीज का जो पहाड़ है, क्योंकि परेशानी एक पहाड़ की तरह होती है, तो जब हम उसे मुँह से बोलेंगे कि उखड़ जा और समुद्र में जा पड़, तो परमेश्वर हमारे लिए ऐसा कर देंगे, क्योंकि विश्वास करना है, वो हमारे लिए पूरा हो जाएगा।
मैंने
यही था आज का वचन। जी ब्रदर, तो ठीक है ब्रदर, आप डिस्कनेक्ट कर दीजिए, दूसरे भाई बहनों को भी ऐड करना है।
हाँ जी हाँ जी। सिस्टर पहले पहले मेरी बात तो सुनो सिस्टर पहले मेरी आप।
हाँ जी बताइए ब्रदर।
मेरे लिए ना थोड़ी प्रेयर करना मेरे लिए प्रेयर करना ठीक है? मेरे टांगों में दर्द होगा रात को टांगों में दर्द रहता है मेरे।
ओके ब्रदर।
होता है रात को ही है।
जी
होता है रात को ही है, दिन को नहीं रात को ही होता है जब मैं सोता हूँ मैं।
ऐसा इसलिए होता है ब्रदर क्योंकि रात को शैतानी शक्तियाँ ज्यादा काम करती है, इसलिए ऐसा होता है।
नहीं सिस्टर वैसे ना वो दिक्कत नहीं है मैं मसीह में बीस साल से मसीह में हूँ वो दिक्कत नहीं है।
देखिए में चाहे आप
बहुत वैसे कोई दिक्कत नहीं नहीं पता क्या बात है हम वो नहीं है मतलब प्रेयर प्रेयर करते हैं सब कुछ करते हैं हम वो दिक्कत नहीं है वैसे ही मतलब कोई दिक्कत है मेरे को टांगों में।
अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं ब्रदर, प्रार्थना करेंगे और आप भी खुद अपने लिए प्रार्थना करिएगा, परमेश्वर सब ठीक करेंगे। Okay brother, God bless you.
ठीक है दीदी।
जय मसीह की।
जय जय मसीह।
नरेश ब्रदर सिस्टर मेरे जीवन में बहुत अड़चने आती है, मैं क्या करूँ? ब्रदर वो तो आएँगे ही। जब आपने यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता ग्रहण किया है और ये जब विश्वास कर लिया है कि वो आपके साथ है, फिर आपको डरना नहीं है, ना ही चिंता करना है। रुकावटें इसलिए आती है क्योंकि हमें यीशु मसीह के पीछे चलना है। हम चौड़े रास्ते में नहीं जाना है, हमें पतला उस सकरे रास्ते में जाना है। तो उसमें रुकावटें हैं, कांटे हैं, परेशानियाँ हैं, कठिनाइयाँ हैं, लेकिन परमेश्वर साथ है। Doing good job, God bless you sister. सारी आदर महिमा परमेश्वर को मिले, परमेश्वर आपको भी आशीष दे। चलो मुझे ज्वाइन कीजिए, मुझे okay Rajveer brother, God bless you, praise the Lord brother. कोई बात नहीं, कुछ मसीह भाई बहन देर से जुड़ रहे हैं, लेकिन कोई बात नहीं, अगली बार आप लोग वचन को सुनिएगा, कोशिश करेंगे कि फिर से लाइव आए। मेरे को डर लगता है, डरना नहीं है ब्रदर, परमेश्वर ने हमेशा वचन में कहा है कि डरो मत, परमेश्वर आपके साथ है। जब परमेश्वर साथ है तो डरना नहीं। जय मसीह की ब्रदर। ब्रदर आपका आवाज नहीं आ रहा क्लियर।
जय मसीह दी सिस्टर।
ब्रदर
हाँ जी हाँ जी।
कैसे हैं आप?
मैं ठीक हूँ, आप कैसे हो?
जी ब्रदर मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का आप वचन सुने थे?
हाँ जी हाँ जी।
जी ब्रदर बिल्कुल अच्छी बात है। परमेश्वर का वचन जब हम सुनते हैं परमेश्वर हमें आशीष देते हैं।
सिस्टर हाँ सिस्टर मैंने ना अपने लिए प्रार्थना करवानी थी। मैं कुछ दिनों के बाद कैमरा लेने की सोच रहा था, बस कोई रुकावट ना पड़े।
अच्छा, कैमरा लेने के लिए। जी ब्रदर जरूर प्रार्थना करेंगे उसके लिए। और देखिए ऐसा होता है कि कैमरा का इस्तेमाल हम किस तरह से करेंगे, जो भी चीज परमेश्वर हमें देते हैं उसका इस्तेमाल हम किस तरह से करेंगे परमेश्वर की महिमा के लिए, तो वो चीज हमें जरूर देते हैं। क्योंकि हम जानते हैं वचन ये कहता है कि जब हम परमेश्वर की महिमा के लिए उनकी इच्छा के अनुसार जब हम कुछ मांगते हैं तो वो हमें जरूर देते हैं, ये विश्वास करते हैं, क्योंकि वो हमारी उस प्रार्थना को सुनते हैं। और जब हम ये जानते हैं कि उन्होंने सुना है तो ये विश्वास करते हैं कि जो हमने मांगा है वो पाया भी है। तो जरूर ब्रदर सब अच्छा होगा। बस हमें अच्छी इच्छा से परमेश्वर से मांगना होता है, परमेश्वर सब पूरा करते हैं।
हाँ जी, God bless you.
ji okay, God bless you too brother. Disconnect कर दीजिए ब्रदर।
जितने भाई बहन जुड़े हैं सभी को जय मसीह की, सभी को परमेश्वर आशीष दे। आज के लाइव के लिए इतना ही। मैं लोगों को ज्वाइन करूँगी, अगर एक लास्ट में ज्वाइन कर लेती हूँ किसी को, उसके बाद मैं लाइव को एंड करूँगी। एक गीत गाएँगे और उसके बाद प्रार्थना करके एंड करेंगे। अगर किसी को लाइव में ऐड होना है तो बता दीजिए, रिक्वेस्ट कर दीजिए, उसमें मैं एक्सेप्ट कर लूँगी। कहाँ से दीदी आप? मैं न्यू दिल्ली से हूँ। आप लोग बताइए कहाँ कहाँ से देख रहे हैं। शायद नेटवर्क प्रॉब्लम हो रहा है, कोई बात नहीं। उनका शायद कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, नेटवर्क स्लो होगा, कोई बात नहीं। लाइव को मुझे यहीं पर एंड करना पड़ेगा क्योंकि इनका कट नहीं हो रहा है। मैं नेक्स्ट टाइम आप लोगों से ज़रूर जुड़ूँगी और आप लोगों के साथ परमेश्वर का सामर्थ्य वचन ज़रूर शेयर करूँगी। परमेश्वर आपको सभी को आशीष दे। तो अभी ये कट नहीं हो पा रहा है, इसलिए मुझे लाइव एंड करना पड़ रहा है। God bless you all.